नमस्कार स्टूडेंट्स, आइए आज आपको लिए चलते हैं पृथ्वी की दुनिया में अर्थ। आज हम डिस्कस करेंगे अर्थ। चलिए शुरू करते हैं। पृथ्वी कुछ बेसिक चीज़ें जैसे हम पहले डिस्कस कर सक कर चुके हैं कि पृथ्वी जो है पार्थिव ग्रह है, नीला ग्रह कहते हैं जल की अधिकता के कारण। दूरी में, सूर्य से दूरी में ये इसका स्थान है तीसरा, और आकार में इसका स्थान है पांचवा। ये आप सब पहले से ही पढ़ चुके हैं, पांचवा। अब कई बार क्वेश्चन आया है कि पृथ्वी को नीला ग्रह कहा गया है, नीला ग्रह किसकी वजह से कहा गया है? तो उसका सीधा सा एक आंसर है कि नीला इसको जल की अधिकता के कारण कहा गया है। और एक और चीज हम आपको बता दें कि ये मान के चलिए पृथ्वी है, बीचों बीच से इसको इक्वेटर कट करती है, जो इमेजिनेशन है इक्वेटर, इसको हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, ठीक है, और इसको हम दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। अब एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया है कि बताइए जनसंख्या जो है कहाँ ज़्यादा है या जल कौन से गोलार्ध में ज़्यादा है, तो इस गोलार्ध में आपका जल ज़्यादा है और इस गोलार्ध में आपका थल ज़्यादा है। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए जनसंख्या किस गोलार्ध में रहती है अधिक, तो आप लिखेंगे उत्तरी गोलार्ध में जनसंख्या और दक्षिणी गोलार्ध में जल आपका अधिक होता है। बात करते हैं पृथ्वी के और बेसिक चीज़ों के बारे में। पृथ्वी की परिधि कितनी है स्टूडेंट्स? पृथ्वी की जो परिधि है वो है चालीस हजार दो सौ बत्तीस किलोमीटर, चालीस हजार दो सौ बत्तीस किलोमीटर। यहीं आपको क्षेत्रफल भी बताते चलते हैं। क्षेत्रफल कितना है इसका, एरिया। पृथ्वी का जो क्षेत्रफल है वो है 510 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है ना, 510 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। बात करते हैं कि पृथ्वी की जो आकृति है वह कैसी है, तो पृथ्वी की जो आकृति है वो है जियोड आकार में। कैसे आकार में है? जियोड, एक खास तरह की, यानी ये पूरी तरह गोल नहीं है। तो इसको वैज्ञानिकों ने क्या कहा कि भाई ये जो है जियोड आकार है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप बेसिक चीज़ें थी जिनको आप पहले से ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अच्छा, एक चीज़ और कि पृथ्वी जो हमारी है वो इक्वेटर पर थोड़ी फैली हुई है और इधर ये होते हैं पोल, ध्रुवों पर ये थोड़ी सी छोटी है। तो बात आती है कि इक्वेटर पर इसका व्यास कितना है। मैं इसको हटा देता हूँ जियोड आकार को। देखिए, अब एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया था कि पृथ्वी के व्यास में ध्रुवों पर और विषुवत पर रेखा पर कितना अंतर है, तो पृथ्वी का जो व्यास है, लगाइए देखिए जरा, इक्वेटर पर जो इसका व्यास है वो है 12,756 किलोमीटर। कितना? 12,756। और जो पोल पर इसका व्यास है वो है 12,714 किलोमीटर। तो कितना डिफरेंस है स्टूडेंट, दोनों का डिफरेंस करें तो 42 किलोमीटर। यानी इक्वेटर पर पृथ्वी आपकी 12,756 किलोमीटर का व्यास रखती है, डायमीटर रखती है, और ध्रुवों पर यह 12,714 किलोमीटर का व्यास रखती है। यानी इक्वेटर और ध्रुवों पर जो इसके बीच के डिफरेंस हो जाता है व्यास का, वो 42 किलोमीटर का हो जाता है। आपको त्रिज्या निकालनी है तो त्रिज्या क्या करेंगे, आप इसका आधा कर दीजिए भाई, त्रिज्या इक्वल टू व्यास डिवाइडेड बाई 2 होता है। चलिए कुछ और चीज़ें हम डिस्कस करते हैं। तो बात आती है कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, और जब सूर्य का चक्कर लगा रही है तो वो पूर्णतः वृत्ताकार चक्कर नहीं लगा रही है, वो किस परिपथ में लगा रही है, किस पर उसमें, दीर्घ वृत्ताकार में लगा रही है। मान के चलिए ये है सूर्य, सन, इसके आसपास पृथ्वी जो है घूम रही है। तो इस पर दो स्थिति ऐसी बनती हैं कि एक स्थिति बनती है अपसौर की स्थिति, यानी पृथ्वी जो है सूर्य से मैक्सिमम दूरी पर होती है। यहाँ ऐसे लिख देते हैं, हम बना देते हैं स्थिति कौन सी, अपसौर स्थिति। अपसौर स्थिति, अपसौर को स्टूडेंट इंग्लिश में कहते हैं एपीहीलियन। एपीहीलियन, एपीहीलियन की कंडीशन जब बनती है तो सूर्य जो, सूर्य से जो पृथ्वी है आपकी, वो मैक्सिमम दूरी पर होती है। किस पर होती है? मैक्सिमम दूरी पर, यानी सबसे ज्यादा दूरी पर होती है। और ये स्थिति बनती कब है? 4 जुलाई को। कब बनती है? 4 जुलाई को। यानी ये मैक्स स्थिति है, मैक्सिमम डिस्टेंस पर है, मैक्सिमम डिस्टेंस, ठीक है ना। और 4 जुलाई को ये स्थिति बनती है। अब वो मैक्सिमम डिस्टेंस है कितनी, ये भी आपको देखना होगा। तो मैक्सिमम डिस्टेंस जो है, एक एवरेज डिस्टेंस 15.2 करोड़ किलोमीटर इसकी मैक्सिमम डिस्टेंस है। यानी जब हमारी पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर होती है तो उसको हम कहते हैं एपीहीलियन कंडीशन, यानी अपसौर स्थिति। जो कंडीशन, ये जो कंडीशन है ये 4 जुलाई को बनती है और इसकी जो एवरेज डिस्टेंस है वो 15.21 करोड़ किलोमीटर होती है। अब जब एक समय दूरी पर, मैक्सिमम दूरी पर है, तो एक समय ऐसा भी होगा कि ये मिनिमम दूरी पर भी होगी। चलिए मैं यहाँ बना देता हूँ, ये मान लेते हैं कि ये स्थिति है उपसौर स्थिति। उपसौर स्थिति स्टूडेंट, उपसौर स्थिति को पेरीहीलियन कहते हैं इंग्लिश में, पेरीहीलियन। अब पेरीहीलियन की कंडीशन जो बनती है, यानी ये तो क्लियर है कि ये कौन सी डिस्टेंस है, मिनिमम डिस्टेंस को कवर अप करती है, यानी इस समय जो हमारी पृथ्वी है वो सूर्य से नज़दीक होती है, सूर्य के अत्यधिक नज़दीक होती है। तो ये जो कंडीशन ये कब बनती है, ये बनती है तीन जनवरी को। तीन जनवरी को ये कंडीशन बनती है। और इस समय जो एवरेज स्पीड होती है उसकी, तो वो एवरेज स्पीड, वो जो एवरेज डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है, चौदह पॉइंट सत्तर करोड़ किलोमीटर। इतने करोड़ किलोमीटर दूर होती है ये पृथ्वी से। अब बात आती है कि भाई पृथ्वी जो है चार जुलाई को किस स्थिति में होती है, सूर्य से सर्वाधिक दूरी की स्थिति में होती है, और तीन जनवरी को सूर्य के नज़दीक की स्थिति में होती है। अब बात आती है, एक क्वेश्चन एक बार एसएससी ने पूछा है एमटीएस में कि उपसौर और अपसौर की स्थिति को जो मिलाने वाली है, एपीहेलियन और पेरीहेलियन की जो कंडीशन बनती है, उसको मिलाने के लिए वैज्ञानिकों ने काल्पनिक रेखाएं खींची है। उस काल्पनिक रेखा को हम क्या कहते हैं, तो अपसौर व उपसौर को मिलाने वाली वह रेखा जो सूर्य के, के सेंटर से होकर गुजरती है, सूर्य से होकर गुजरती है, उस रेखा को हम कहते हैं एपसाइड लाइन। क्या नाम कहा है, एपसाइड रेखा। ठीक है स्टूडेंट, एपसाइड रेखा उसको हम कहते हैं, यानी अपसौर उपसौर की स्थिति को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा जो सूर्य के केंद्र से होकर जाती है, हम क्या कहते हैं, एपसाइड रेखा कहते हैं। एक और क्वेश्चन एक बार पूछा गया कि पृथ्वी व सूर्य के बीच की औसत जो दूरी है हम उसको कहते क्या है, तो पृथ्वी व सूर्य के बीच की औसत दूरी को हम कहते हैं खगोलीय एकक। खगोलीय एकक, खगोलीय एकक मतलब एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। ठीक है स्टूडेंट्स, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स इसको कहा जाता है, यानी सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी जो है उसको हम खगोलीय एकक कहते हैं। ठीक है, ये चीज़ें आप याद रखिए। अब हम आपको लिए चलते हैं कि पृथ्वी सूर्य के आसपास दो प्रकार से घूमती है, एक करती है वो rotation और एक करती है Revolution. तो Revolution और rotation से क्या-क्या चीज़ें होती हैं पृथ्वी पर वो समझिए। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए पृथ्वी को ही जान लेते हैं आज, ज़्यादा कुछ नहीं, जो आपके एग्जाम चीज़ों को कर रहे हैं। मान के चलिए ये सूर्य है, सूर्य के आसपास पृथ्वी घूम रही है। इस बार कौन सा ले रहे हैं हम, परिक्रमण गति ले रहे हैं, परिक्रमण गति, Revolution. कौ, कौन सा ले रहे हैं, Revolution ले रहे हैं।
Revolution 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 हम जो है देखिए, परिक्रमण गति सूर्य के आसपास जो घूमने को कहते हैं, जो गति कर रही है पृथ्वी, उसको हम कहते हैं परिक्रमण गति। अब इसकी कुछ चीज़ें लिख लेते हैं। पहला, यह किस स्पीड से चलती है? एवरेज स्पीड बताइए स्टूडेंट, एवरेज स्पीड कितनी है? भाई घूम रही है पर उसके आसपास तो कोई स्पीड से तो घूम ही रही होगी ना, तो कितनी होगी बताओ शिवम, कितनी? उनतीस पॉइंट सेवन नाइन किलोमीटर पर आवर या पर सेकंड? पर सेकंड, ठीक है ना, उनतीस पॉइंट सेवन नाइन किलोमीटर पर सेकंड की ये एवरेज स्पीड से घूम रही है। अब ये घूमते घूमते सूर्य का चक्कर कितने समय में लगा देती है? हम नॉर्मली बोल देते हैं तीन सौ पैंसठ दिन, लेकिन एक्यूरेट, एक्यूरेट बताएं तो तीन सौ पैंसठ डेज। भाई अभी तक आप यही पढ़ते हैं तीन सौ पैंसठ अप्रोक्सीमेट, तीन सौ छियासठ कह देते हैं कभी कभी। तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे, हम्म, बताइए, अड़तालीस मिनट छियालीस सेकेंड, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे, यानी तीन सौ पैंसठ डेज पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड में ये पूर सूर्य का चक्कर, एक चक्कर पूरा करती है। अब बात आती है कि ये जो Revolution होता है, ये जो इसके सूर्य के आसपास घूमती है, ये क्या-क्या चीज़ें परिवर्तित करती है। तो देखिए, सबसे पहला इस गति के कारण होता है जी मौसम चेंज। क्या? मौसम, सीजन का चेंज, यानी पृथ्वी पर जो मौसम चेंज हो रहे हैं वो Revolution के कारण हो रहे हैं। दूसरा, दिन रात का बड़ा या छोटा होना, दिन रात का बड़ा या छोटा होना किस पर डिपेंड करता है? वो भी आपका परिक्रमण पे डिपेंड करता है। <clears throat> दिन रात का बड़ा या छोटा होना भी किस पर करेगा? परिक्रमण गति पर निर्भर करता है। तीसरा जो है पवन पेटी में बदलाव, पवन पेटी में बदलाव, समुद्री समीर वगैरह आप पढ़ेंगे आगे चल के तो उसमें बताएंगे कि किस तरीके से परिक्रमण गति पर निर्भर करता है। इसके बाद जो चौथा है अक्षांशीय स्थिति का निर्धारण, जो आप लैटिट्यूड डालते हैं उनका जो स्थिति का निर्धारण है वो भी अक्षांशीय स्थिति का निर्धारण भी इस गति के कारण ही होता है। निर्धारण यानी इन चार चीज़ों का निर्धारण जो है, मौसम का बदलना, मौसम का बनना, दिन रात का बड़ा या छोटा होना, पवन पेटी में बदलाव होना और अक्षांशीय स्थिति का निर्धारण, ये किस पर डिपेंड करता है स्टूडेंट? ये आपका डिपेंड करता है परिक्रमण गति पर। चलिए आगे चीजें। अब जब ये गति करती है तो ये चार बार पृथ्वी पर चार स्थिति बदलती है। जो ये गति होती है <clears throat> इसकी वजह से पृथ्वी पर चार चीजें बदलती हैं, चार स्थिति बनती है। उन चार स्थितियों के बारे में भी हम यहीं पे पढ़ लेते हैं।
चलिए चार स्थिति कौन कौन सी है वो भी समझिए, जिनको हम संक्रांति या अयांत कहते हैं। हम उनको क्या कहते हैं? संक्रांति या अयायांत, सोलस्टाइस। चलिए, तो पहली कंडीशन जो बनती है, पहली कंडीशन बनती है 21 और 22 जून को हम कहते हैं 21 और 22 जून। 21 और 22 जून को बनती है कर्क संक्रांति। अब ये होता है कि कर्क संक्रांति किसको कहते हैं? कर्क संक्रांति। तो कर्क संक्रांति जो बनती है, मतलब सूर्य जो है आपका कर्क रेखा पर चमक रहा होता है, तो उसको हम कहते हैं कर्क संक्रांति। ठीक है, दूसरी जो कंडीशन बनती है स्टूडेंट्स 22-21 जून के बाद 22-23 सितंबर की, और इसको हम कहते हैं शरदकालीन विषुव। शरदकालीन विषुव। अब शरदकालीन विषुव का मतलब क्या है? इस समय सूर्य जो है विषुवत रेखा पर लौट चुका होता है। सूर्य जो चमक रहा होता है किस पर होता है? विषुवत रेखा पर चमक रहा होता है। तीसरी कंडीशन जो बनती है वो बनती है 21 और 22 दिसंबर को। 21 और 22 दिसंबर को कहते हैं मकर संक्रांति। ये मकर संक्रांति त्योहार वाला मकर संक्रांति नहीं है, एक और त्योहार मनाते हैं ना आप, मकर संक्रांति, खिचड़ी बटती है, हम्म तो मकर संक्रांति वाला त्योहार नहीं है ये। 21 और 22 दिसंबर को मकर रेखा पर जो आपका सूर्य चमक रहा होता है। और चौथी कंडीशन जो बनती है वो फिर दोबारा से 20 और 21 मार्च को, जब सूर्य 20 और 21 मार्च को जब सूर्य विषुवत रेखा पर दोबारा आ जाता है तब ये बनता है, और इसको हम कहते हैं बसंत विषुव। बसंत विषुव। ठीक है, ये चार कंडीशन बन रही होती हैं। अब देखिए, जब सूर्य कर्क संक्रांति बना रहा होगा, कर्क रेखा पर चमक रहा होगा, तो कर्क रेखा किसमें? पृथ्वी को पढ़ते पढ़ेंगे तो कर्क रेखा है उत्तरी गोलार्ध में, मतलब उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़ा हो रहा होगा, उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़ा होगा। ठीक है, विषुव पर होगा तो फिर वो तो दिन रात बराबर हो जाएंगे विषुव पर होने के बाद। और मकर संक्रांति की जब बात करेंगे तो दक्षिणी गोलार्ध पर सूर्य चमक रहा होगा, दक्षिणी गोलार्ध में। अब दक्षिणी गोलार्ध में होगा तो फिर दक्षिणी गोलार्ध में क्या हो जाएगा? दक्षिणी गोलार्ध में दिन बड़ा हो जाएगा, दिन बड़ा, यानी 21 और 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में दिन बड़ा होता है और उत्तरी गोलार्ध में 21 और 22 जून को दिन बड़ा होता है, 21 जून को दिन बड़ा माना जाता है। ठीक है, तो ये चार स्थितियां पृथ्वी की जो गति है उस पर डिपेंड करती हैं, संक्रांति बनाती है। चलिए आगे चलते हैं, पृथ्वी जो अपने अक्ष पर घूमती है उसके बारे में।
घूर्णन गति। अब पृथ्वी घूर्णन गति कर रही है, यानी एक तो सूर्य के आसपास घूम रही है और एक अपने आसपास घूम रही है। तो चलिए अपने आसपास के बारे में बताते हैं। देखिए जरा, यानी ये हम सूर्य, इसके आसपास पृथ्वी घूम ही रही है और ये अपने आसपास भी घूम रही है। इसको हम क्या कह रहे हैं? rotation, ठीक है ना, rotation, घूर्णन गति। अब घूर्णन गति जब हो रही है तो पहला काम तो वही एवरेज स्पीड बताइए। एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड कितनी होगी इसकी? 1675 किलोमीटर पर आवर, 1675 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। जो पृथ्वी अपने आसपास घूम रही है वो 1675 किलोमीटर प्रति घंटा घूम रही है। और एक और चीज देखिए, ये एवरेज स्पीड है, जब वो अपने आसपास घूम रही है तो ये विषुवत रेखा की स्पीड है एवरेज। और जैसे जैसे आप ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं तो ये घटती जाती है, ध्रुवों की ओर बढ़ते जाते हैं तो ये घटती जाती है। और ध्रुवों पर ये मानना होता है कि ध्रुवों पर ये शून्य हो जाती है, ध्रुवों पर ये शून्य हो जाती है। तो बताइए जरा, ये पूरा एक जो चक्कर लगा रही है अपने आसपास कितने समय में लगाती है? बताइए पंकज, बताओ। 23 घंटे 56 मिनट और कितने सेकंड? 41 सेकंड, ठीक है ना। 40 पॉइंट समथिंग होता है अप्रोक्सीमेट सेकंड का काउंटिंग है तो हम उसको 41 ही लिख देते हैं। तो ये 23 घंटे 56 मिनट 41 सेकंड में अपना एक चक्कर पूरा लगा रहा होता है, लगा रही होती है। तो rotation से जो चीजें बदलाव आता है आपकी पृथ्वी पर वो देखिए। पहला बदलाव आपका दिन रात का होना, दिन रात का होना, ठीक है। <clears throat> दिन रात का छोटा बड़ा होना किस पर निर्भर कर रहा था? परिक्रमण गति पर। और दिन रात का होना किस पर निर्भर करता है? घूर्णन गति पर। दूसरा जो है आपका समय में बदलाव, समय में जो बदलाव आता है देशांतरीय स्थिति पर, वो भी आपका किसकी वजह से होता है? rotation की वजह से हो रहा है। तीसरा आपका समुद्री धारा, समुद्री धारा व पवन, हवा की दिशा, हवा की दिशा भी किस पर निर्भर निर्भर करती है? आपका rotation पर निर्भर करती है। यानी समुद्री धारा, पवन जो है, समुद्री पवन, स्थलीय समीर वगैरह जब आगे पढ़ाएंगे तो आपको बताएंगे कैसे कैसे निर्भर करता है। और चौथा टाइड्स का आना, ज्वार भाटा, ज्वार भाटा समझते हैं ना, पानी का समुद्री लहरों का उठ जाना, ठीक है ना, ये याद है ना दिलवाले मूवी, उसमें ज्वार भाटा आ रहा होता है। तो ज्वार भाटों का आना भी किस पर निर्भर करता है? आपकी घूर्णन गति पर। ज्वार भाटा का <clears throat> आना भी आपका इस पर निर्भर करता है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स घूर्णन गति की एवरेज स्पीड आप पढ़ लीजिए, 1675 किलोमीटर है, विषुव पर है, ये आप पहले ही जान चुके हैं विषुव पर। और ध्रुवों की ओर ये बढ़ते हुए कम होती चली जाती है, जैसे जैसे आप ध्रुवों की ओर चलते हैं तो ये कम होती जाती है और ध्रुवों पर जाकर शून्य हो जाती है। अब बात आ रही है, हम बार बार ध्रुव कह रहे हैं, एक चीज़ और पढ़ते चलिए, दो एक, एक आध बार क्वेश्चन कहीं पूछा गया है तो उसको भी ले लेते हैं। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की? उत्तरी ध्रुव की खोज, चलिए स्टूडेंट बताइए, दक्षिणी ध्रुव की खोज, दक्षिणी ध्रुव की खोज, चलिए उत्तरी ध्रुव की खोज पंकज बताइए किसने की? रॉबर्ट पियरे ने। किसने? रॉबर्ट पियरे, ठीक है। और दक्षिणी ध्रुव की खोज रोआल्ड एमंडसन, रोआल्ड एमंडसन ने दक्षिणी ध्रुव की खोज की। अब बात करते हैं कि उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव की हम बात कर रहे हैं, तो एक चीज यहीं रिलेट मैं करा देता हूं, इसको हटा दूं। एक आप पढ़ते हैं सौर प्रतिदीप्ति, पढ़ते चलते हैं, यहीं पृथ्वी से जुड़ी हुई घटना है सौर प्रतिदीप्ति। क्या पढ़ते हैं? सौर प्रदीप्ति, सोलर फ्लेयर, ठीक है। चलिए सोलर फ्लेयर के बारे में बात करेंगे, सौर प्रतिदीप्ति। तो देखिए विशाल ऊर्जा के जो उच्च गति वाले परमाणु नाभिक हैं वो इलेक्ट्रॉनों के रूप में होते हैं या परमाणु नाभिक के रूप में होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं कॉस्मिक किरणें। वो सूर्य से उत्सर्जित हो रही हैं। जब वो सौर पवन के रूप में पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करती हैं तो वो पृथ्वी के वायुमंडल से घर्षण करती हैं, और जब पृथ्वी के वायुमंडल में घर्षण उत्पन्न करती हैं तो वो जलने लगती हैं। अब जलने लगती हैं तो होता क्या है कि उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पर आतिशबाजी का सा नज़ारा उत्पन्न हो जाता है। शादी विवाह में देखे हैं ना आतिशबाजी, तो एक रोशनी का विस्फोट होता है, रोशनी एकदम ऐसे नज़ारा उत्पन्न हो गया, तो उसको हम कहते हैं सौर प्रतिदीप्ति। अब उत्तरी ध्रुव पर उसको भी नाम से पुकारा गया है, दक्षिणी ध्रुव पर। तो उत्तरी ध्रुव पर जब वो रोशनी का नज़ारा उत्पन्न होता है तो उत्तरी ध्रुव पर उसको हम कहते हैं ऑरोरा बोरियालिस, ऑरोरा बोरियालिस, ठीक है। और दक्षिणी ध्रुव पर जब ये स्थिति बनती है, दक्षिणी ध्रुव पर जब ये स्थिति बनती है तो हम उसको कहते हैं ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस, ठीक है ना। तो ये दो चीज़ें भी आप याद रखेंगे स्टूडेंट्स कि सौर प्रतिदीप्ति क्या है कि जब सौर पवन आकर पृथ्वी के वायुमंडल में एंट्री करती हैं तो घर्षण उत्पन्न होता है, वो घर्षण जब रोशनी का सा नज़ारा उत्पन्न कर देता है तो हम उसको सौर प्रतिदीप्ति कहते हैं। तो उनका नामकरण किया गया है कि उत्तरी ध्रुव पर वो ऑरोरा बोरियलिस कहलाती है और दक्षिणी ध्रुव पर वो ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहलाती है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए जब सूर्य का अभी हमने बताया था कि सूर्य के आसपास गति पृथ्वी कर रही है तो उससे कुछ चीज़ें होती हैं, हटा दो ना इसको। चलिए चलिए स्टूडेंट्स, एक बनाइए आप <clears throat> पृथ्वी बना लीजिए, मान के चलिए ये पृथ्वी है आपकी, ठीक है। इसमें बीचों बीच होता है इक्वेटर जो दोनों भागों में बांट रहा है, और साढ़े तेईस डिग्री पर, तेईस पॉइंट पाँच डिग्री पर कर्क रेखा होती है, ये आप जानते हैं। एक और रख लीजिए आप 66.5 पर आर्कटिक और अंटार्कटिक के बारे में बात करते हैं। और इधर का जो है दक्षिणी गोलार्ध में जो है ये मकर रेखा होती है, ठीक है। और इधर अगर हम बात करें तो ये 66.5 डिग्री भी इधर भी रख लेते हैं। अब बात आती है कि कर्क रेखा मकर रेखा के बारे में बात कर रहे हैं, इक्वेटर के बारे में बात कर रहे हैं। अब देखिए, एक अभी थोड़ी देर पहले जब हम आपको डिस्कस कर रहे थे तो हमारा जो सूर्य था वो इक्वेटर पर आता है 20 और 21 मार्च को पहली बार, ठीक है ना। 20 और 21 मार्च को अभी थोड़ी देर पहले हम डिस्कस कर रहे थे। और यहाँ से वो चल रहा होता है किधर, मान के चलिए वो इधर की तरफ वो चलना स्टार्ट करता है, और कर्क रेखा पर वो क्या कब पहुंचता है, 21 और 22 जून को। 21 और 22 जून को वो कर्क रेखा पर पहुंचता है। फिर वो इधर से दोबारा इधर आ रहा होता है, तो यहां जो है वो कब पहुंच रहा होता है, गलत हो गया क्या, 21 और 22 मार्च से जून में पहुंचा, जून से वो सितंबर में आया, ठीक है ना, ठीक है, सितंबर में 21 और 22 सितंबर को। और यहाँ से फिर वो चलता है इधर, और 21 और 22 दिसंबर को वो यहाँ आता है, और दिसंबर से फिर वो यहाँ आता है। तो अब देखिए आप एक चीज़ देखिए, नोट करिए कि 20 से 21 मार्च से लेकर वो 21 और 22 सितंबर तक वो किस तरफ होता है, उत्तरी गोलार्ध में होता है। जो उत्तरी गोलार्ध में ये होता है तो हम इसको कहते हैं उत्तरायण, पता है ना, उत्तरायण क्यों प्रसिद्ध है ये उत्तरायण? आपने ध्यान दिया हो महाभारत काल में भीष्म पितामह ने ये कहा था कि सूर्य जब उत्तरायण हो जाएगा तब मैं प्राण त्यागूंगा, मृत्यु वरदान था उनको। तो यानी सूर्य का उत्तरी गोलार्ध में होना उत्तरायण कहलाता है, और दक्षिणी गोलार्ध में होना क्या कहलाता है, दक्षिणायन कहलाता है, ठीक है ना। उत्तरी गोलार्ध में होना उत्तरायण और दक्षिणी गोलार्ध में होना दक्षिण चीज की हम चर्चा कर लेते हैं। अब देखिए सूर्य जो है <clears throat> भाई कितने कितने एरिया में रहता है, वो यहां से इस एरिया में है, ठीक है, यानी कर्क रेखा से मकर रेखा के एरिया के बीच में सूर्य हमेशा रहता है। या तो यहाँ होगा तो यहाँ इधर भी सूर्य इमेज दे, वो किरण दे रहा होगा, यहाँ तक भी किरण जा रही होगी। तो ये जो एरिया है, ये जो पेटी है, ये कहलाएगी आपकी सबसे अधिक गर्म पेटी। सबसे अधिक गर्म पेटी का मतलब उष्ण कटिबंधीय है, ठीक है ना। मैं उत्तरायण दक्षिणायन को हटा देता हूं, आपको दूसरी दुनिया में लिए चलते हैं, ठीक है। इसको हम कहेंगे उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है स्टूडेंट। उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र मतलब टॉरिड जोन, टॉरिड जोन। यहाँ जो है सबसे अधिक इस एरिया में टेम्परेचर होगा, क्योंकि भाई सूर्य जो है इक्वेटर पर दो बार आ रहा है और इधर से इधर चला जाता है, इधर से इधर चला जाता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। यहाँ देखिए, यहाँ भी एक बार साल में एक आध जब कर्क रेखा पर होगा तब रेखा पर किरणें पड़ रही होंगी, यहाँ जब मकर रेखा पर होगा तब किरणें पड़ रही होंगी। तो इन दोनों में कभी सर्दी कभी गर्मी। भाई जब यहाँ सूर्य पहुंच गया तो यहाँ तो सर्दी हो रही होगी, जब यहाँ सूर्य आ गया होगा तो इधर सर्दी हो रही होगी। तो हम इसको क्या कहते हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहते हैं। क्या कहते हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, मतलब टेम्परेच टेम्परेट जोन, ठीक है। अब ये उत्तरी गोलार्ध में तो इसके साथ उत्तरी लगा दीजिए, और यही बात दक्षिणी गोलार्ध में है, शीतोष्ण कटिबंधीय, ये भी होगा शीतोष्ण कटिबंधीय। तो इसमें दक्षिण में होने की वजह से इसको हम क्या कह देते हैं, दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंधीय, ठीक है ना। तो ये जो एरिया है ये शीत और उष्ण यानी सर्दी और गर्मी दोनों को लिए हुए ये एरिया, ध्यान में रखें ना। साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में शीतोष्ण कटिबंधीय जोन होता है, टेम्परेट जोन होता है, ठीक। अब एक बात बताइए, सूर्य यहाँ तक आया और यहाँ तक तिरछी विरछी किरणें पड़ रही हैं, इस जोन में तो किरणें ही नहीं गई ना इस जोन, तो हम इसको क्या कहते हैं, शीत कटिबंधीय क्षेत्र। इसको क्या कहते हैं, शीत कटिबंधीय क्षेत्र, फ्रिज जोन, यहाँ जमाने देने वाली ठंडी होगी, फ्रिज जोन, ठीक है। ऐसे ही इधर भी शीत कटिबंधीय, ठीक है, ये भी फ्रिज जोन ही कहलाएगा, क्योंकि इसमें सूर्य है आता ही नहीं है, सूर्य की किरणें आती ही नहीं है, क्योंकि यहाँ से भाई यहाँ तक सूर्य की किरणें पड़ रही हैं, इस एरिया में सूर्य की किरणें नहीं आती नहीं है, तो ये फ्रिज जोन कहलाएगा, ये भी फ्रिज जोन कहलाएगा। अब एक बार क्वेश्चन ये आपसे पूछा गया कि पृथ्वी पर सर्वाधिक दाब कहाँ है। अब एक बात बताइए, अभी जब साइंस के स्टूडेंट पढ़ते हैं तो वो पढ़ते हैं ताप प्रोपोर्शनल टू वन ओवर दाब।
<clears throat> यानी जहां ताप होगा वहां दाब कम होगा, जहां ताप ज्यादा होगा वहां दाब कम होगा, जहां दाब ज्यादा होगा वहां ताप कम होगा, यानी एक दूसरे के उल्टे होंगे। अभी हम आपको बता रहे थे कि भाई यहाँ जो है इस एरिया में जो है ताप सर्वाधिक होता है, इक्वेटर पर ताप सर्वाधिक होता है। मैथिली शरण गुप्त ने लिखा है, विश्वतवासी यहाँ पाप कर जीता है फिर भी मातृभूमि पर प्राण न्यौछावर करता है, मातृभूमि के बारे में मैथिली शरण गुप्त ने लिखा। तो मतलब इक्वेटर पर तापमान यहाँ सबसे अधिक है क्योंकि सूर्य सबसे अधिक यहीं चमक रहा है, साल में दो बार तो यहाँ होता ही होता है, इधर से भी किरणें आ रही हैं, इधर से भी किरणें आ रही हैं, तो सर्वाधिक ताप यहाँ है, तो यहाँ तो क्या हुआ, प्रेशर कम होगा, ताप अधिक और दाब कम हो गए हैं यहाँ, यानी इक्वेटर पर तो भाई ताप तो सर्वाधिक होगा और दाब सबसे कम होगा। क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि दाब सर्वाधिक कहाँ होता है पृथ्वी पर, तो अब एक बात बताइए, जहां ताप कम होगा, अभी हम बता रहे थे कि ताप कहाँ कम है, भाई सूर्य यहाँ तक जाता है, यहाँ तक सूर्य की किरणें हो ही नहीं, सूर्य यहाँ तक आता है, यहाँ तक सूर्य की किरणें है ही नहीं, मतलब यहाँ जो है ध्रुवों पर जो है क्या है, ताप कम है, ध्रुवों पर क्या है, ताप कम, तो ध्रुवों पर क्या ताप कम तो दाब अधिक, प्रेशर अधिक, ठीक है। तो पृथ्वी पर सर्वाधिक जो प्रेशर है वो कहाँ है, सर्वाधिक जो प्रेशर है वो है ध्रुवों पर है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये चीजें आप पढ़िए, याद रखिए पृथ्वी के बारे में जो चीजें हैं, और भी आपको चीजें कराते रहेंगे geography में, अक्षांश और देशांतर के साथ मैं आपको लिए चलेंगे कुछ अगली क्लास में, और ठीक है अगली क्लास आपकी अक्षांश और देशांतर की होगी, ठीक है, ठीक है, धन्यवाद।